Hello friend, मैं मनीष आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम जानने वाले हैं टॉप फाइव ANDROID EMULATOR के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मैं जितने भी EMULATOR बताने जा रहा हूं इन सभी का इंस्टॉलेशन वीडियो में नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके देख सकते हैं। Number one, BlueStacks. जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। दोस्तों ये टॉप फाइव ANDROID EMULATOR में आता है। आप इसमें गेमिंग और हार्ड काम आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों मैं इसका मिनिमम रिक्वायरमेंट नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके देख सकते हैं। नंबर दो, NOX PLAYER. जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। दोस्तों ये टॉप फाइव ANDROID EMULATOR में आता है। आप इसमें गेमिंग और हार्ड काम आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों इसका मिनिमम रिक्वायरमेंट की बात की जाए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका मिनिमम रिक्वायरमेंट लिख दूंगा, आप जाके इसको देख सकते हैं। नंबर तीन, MEMUPLAY. जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा ANDROID EMULATOR है। ये टॉप फाइव ANDROID EMULATOR में भी आता है। आप इसमें गेमिंग और हार्ड काम आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों इसका मिनिमम रिक्वायरमेंट की बात की जाए तो इसका भी मैं मिनिमम रिक्वायरमेंट नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, आप जाके आसानी से इसका मिनिमम रिक्वायरमेंट देख सकते हैं। नंबर चार, XEPLLAYER. जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा ANDROID EMULATOR है। ये टॉप फाइव ANDROID EMULATOR में भी आता है। दोस्तों इसमें आप गेमिंग और हार्ड काम आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों इसका मिनिमम रिक्वायरमेंट की बात की जाए तो इसका मैं मिनिमम रिक्वायरमेंट नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके आसानी से देख सकते हैं। नंबर पाँच, SMARTGAGA. जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। दोस्तों ये दो वर्जन में आता है, ANDROID four point four two और ANDROID seven point one point two. ये बहुत ही अच्छा ANDROID EMULATOR है। आप इसमें आसानी से गेमिंग और हार्ड काम आसानी से आप इसमें कर सकते हैं। इसका मिनिमम रिक्वायरमेंट की बात की जाए तो इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में मिनिमम रिक्वायरमेंट दे दूंगा, आप जाके मिनिमम रिक्वायरमेंट आसानी से देख सकते हैं। दोस्तों मैं जितने भी EMULATOR बताने जा रहा हूँ ये सभी फ्री फायर, पबजी और कॉल ऑफ ड्यूटी को सपोर्ट करता है। आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो एक लाइक जरूर करना दोस्तों। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।